हेलो दोस्तों, YourMoneyDost यूट्यूब चैनल में आप सभी का दिल से स्वागत है। Income Tax डिपार्टमेंट्स का जो रूल है Cash Deposit और विड्रॉल को लेके, उसमें कुछ बदलाव आए हैं। वो बदलाव क्या है और कैसे ये बदलाव आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट और विड्रॉल को कंट्रोल करने वाला है या इम्पैक्ट करने वाला है, इसके ऊपर डिटेल में बहुत आसान भाषा में मैं इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो शुरू करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए अब इस बटन को प्रेस कीजिए और साथ में यहाँ पे जो ऑल ऑप्शन है इसको भी सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ इसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच जाए। तो चलिए फिर बिना कोई देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपके पास बैंक अकाउंट है और उस पर आप कितना भी पैसा रख सकते हो और कितना भी पैसा विड्रॉल कर सकते हो, तो आपका ये गलतफहमी है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर भी Income Tax डिपार्टमेंट का नज़र रहता है और सरकार ने यहाँ पे कुछ नए रूल्स लाए हैं जो आपका जो डिपॉजिट और विड्रॉल है उसको कंट्रोल करने में, मतलब सरकार को या फिर मॉनिटर करने में सरकार को मदद करेगा। तो ये चीज़ आपको जानना ज़रूरी है, अदरवाइज़ क्या होगा, अननेसेसरीली बिना जाने आपके पास Income Tax का नोटिस आएगा और फिर आप फंस जाओगे कि मैं ऐसा, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं एक पॉइंट। सबसे पहले Cash Deposit का जो लिमिट है उसके ऊपर बात करें। For savings account the maximum cash deposit limit is 10 lakh in a financial year. जी हाँ, एक सेविंग्स अकाउंट में आप साल में 10 लाख ही Cash Deposit कर सकते हैं। ये Cash Deposit की बात हो रही है। For current accounts this limit increases 50 lakh. Cash की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, कोई ऐसा नहीं कि नेट बैंकिंग या ट्रांजैक्शन की बात हो रही है, Cash Deposit की बात हो रही है। Exceeding this limit triggers mandatory reporting to income tax department. अगर आप इससे ज़्यादा Cash Deposit करते हो तो Income Tax डिपार्टमेंट के पास नोटिस चला जाएगा और शायद आपके पास टैक्स का नोटिस आ सकता है या फिर आपके पास कोई भी इंक्वायरी हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं टीडीएस ऑन विड्रॉल्स। तो मान लीजिए आप पैसा विड्रॉ करते हैं, उस पर कुछ टीडीएस लगेगा, इसके ऊपर भी रूल्स है। Withdrawals exceeding 1 crore in a financial year from a savings account attracts 2% TDS. आप अगर एक फाइनेंशियल ईयर में 1 करोड़ से ज़्यादा विड्रॉ करते हो किसी, अ, आपके सेविंग्स अकाउंट से, तो 2% से ज़्यादा आपको मतलब टीडीएस लगाए। ठीक है, विड्रॉल का, विड्रॉल की बात हो रही है, ये आपको मतलब बैंक ट्रांसफर की बात नहीं हो रही, ये विड्रॉल की बात हो रही है। ठीक है, for those who haven't filed ITR for last 3 years 2% TDS applies on withdrawal of 20 lakh. अगर आपने लास्ट 3 साल में आईटीआर फाइल नहीं किया तो 20 लाख के ऊपर अगर आप मतलब विड्रॉ करते हो तो आपके ऊपर 2% का टीडीएस लग जाएगा। Withdrawals exceeding 1 crore by non ITR filers incur 5% TDS. तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अच्छी तरह से रूल्स को पढ़ लेना। अगर आप इसके किसी भी कैटेगरी में आप पढ़ते हो, विड्रॉल है आपका लिमिट, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट आता है section 194 N. TDS deducted under section 194 is not considered income but can be used as a credit when filing ITR. अब ये सेक्शन 19 एन क्या है, इसके ऊपर मैं एक स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, तो आप वहां से पढ़ लीजिएगा, अकॉर्डिंगली आप इस रूल को फॉलो कर लेना। ना, अगला जो पॉइंट है वो है सेक्शन 269 एस टी, जिसपे penalty for excessive cash deposit. अब यहाँ पे बोला गया है डिपॉजिटिंग 2 लाख और more In cash in a financial year can lead to a penalty under section 269 ST. Section 269 ST क्या है, मैं इसका स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा, बहुत आसान भाषा में आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। No penalties apply to cash withdrawals under this section but TDS on the large withdrawals does. तो ये थे कुछ की इंफॉर्मेशन या फिर की पॉइंट्स जो Cash Deposit और कैश विड्रॉल्स से रिलेटेड जो एक्टिविटी होती है हमारी, जिसके ऊपर Income Tax डिपार्टमेंट की नजर है और हमें इन पॉइंट्स को ध्यान में रखना है, अदरवाइज हमारे पास Income Tax डिपार्टमेंट से नोटिस आ सकता है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर कर लीजिएगा। चैनल में अगर आप मेरे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।